dictation स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। छोटे और मझौले उद्योग किसी भी देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ होते हैं विराम। भारत में सूक्ष्म कोमा लघु और मझौले उद्योग देश के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में तीस फीसद और निर्यात में अड़तालीस फीसद का योगदान करते हैं विराम। एमएसएमई क्षेत्र से लगभग पंद्रह करोड़ लोगों को रोजगार मिलता है, जो कुल श्रम शक्ति का चालीस फीसद से ज़्यादा ही होगा विराम। एमएसएमई क्षेत्र के बारे में ये उजले आंकड़े सच हो सकते हैं विराम। लेकिन इस सच के पीछे अंधेरा इतना घना है कि सभी आंकड़े उसमें धुंधले लगने लगते हैं विराम। सच तो यह है कि अर्थव्यवस्था का यह क्षेत्र इस वक्त गंभीर संकटों से जूझ रहा है विराम। देश जब आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है कोमा तब एमएसएमई क्षेत्र में मातम पसरा हुआ है विराम। लगभग उनसठ फीसद एमएसएमई बंद होने के कगार पर हैं विराम। सरकार कोमा उद्यमी और श्रमिक कोमा हर किसी की उम्मीदें टूटती नजर आ रही हैं विराम। कुछ ही महीने पहले तक एमएसएमई के संकटग्रस्त होने के अनुमान लगाए जाते रहे हैं विराम। लेकिन अब अनुमानों के कुछ आंकड़े आने के बाद इस क्षेत्र की तस्वीर साफ होने लगी है विराम। मौजूदा वित्त वर्ष की पहली तिमाही में एमएसएमई से कर्ज किस्त चूक के मामले में तीव्र उछाल आया है विराम। यानी इस क्षेत्र के उद्योगों को पहली तिमाही के दौरान जो रकम बैंकों को लौटानी थी कोमा वे नहीं लौटा पाए विराम। यह बात सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के प्रथम तिमाही के बहीखाते से सामने आई है विराम। हालांकि इसका एक कारण अधिक कर्ज का वितरण भी रहा विराम। लेकिन इससे भी बड़ा कारण है कारोबार और बाजार की खस्ता हालत विराम। यानी जिस काम में कर्ज का पैसा खर्चा गया कोमा वहां से या तो वह समय पर लौटा नहीं कॉमा या खर्च करने और लौटने की प्रक्रिया में पैसा बर्बाद हो गया विराम। ये दोनों स्थितियां किसी उद्यम के लिए अच्छी नहीं कही जा सकती विराम। एमएसएमई की हालत पहले ही से ठीक नहीं थी और फिर महामारी ने तो इसका भट्ठा ही बैठा दिया विराम। नीतिगत सीमाओं के कारण एमएसएमई क्षेत्र को ये सुविधाएं नहीं मिल पाती तो बड़े उद्यमों को सुलभ हैं विराम। पूंजी की कमी इस क्षेत्र की सबसे बड़ी समस्या है विराम। आसान कर्ज मिल पाना हमेशा से कठिन रहा है विराम। महामारी के दौरान सरकार ने इस क्षेत्र को राहत देने के लिए आसान ऋण के कुछ प्रावधान किए विराम। Emergency credit line guarantee scheme के कारण वित्त वर्ष 2020-21 में एमएसएमई को कुल साढ़े नौ लाख करोड़ रुपए के कर्ज दिए गए कॉमा जो 2019-20 के 6.8 लाख करोड़ रुपए से काफ़ी अधिक है विराम। लेकिन लगता है कि इस कर्ज से उऋण होने की एक नई चुनौती इस क्षेत्र के सामने आ खड़ी हुई है विराम। इस क्षेत्र के उद्यम अपनी देनदारी नहीं चुका पा रहे हैं विराम। वित्त वर्ष 2021-22 की पहली तिमाही में भारतीय स्टेट बैंक के नए बकाये का आकार चार गुना बढ़कर पंद्रह हजार छह सौ छियासठ करोड़ रुपए हो गया कॉमा जो साल भर पहले की समान तिमाही में तीन हजार छह सौ सैंतीस करोड़ रुपए था कॉमा यानी पाँच गुने के आसपास विराम। और इस बकाये का चालीस फीसद से अधिक हिस्सा या छह हजार चार सौ सोलह करोड़ रुपए अकेले एमएसएमई क्षेत्र से है विराम। इसी तरह इंडियन बैंक के नए बकाये का उनसठ फीसद हिस्सा या चार हजार दो सौ चार करोड़ रुपए और केनरा बैंक के नए बकाये का अट्ठावन फीसद या चार हजार दो सौ तिरपन करोड़ रुपए एमएसएमई क्षेत्र से हैं विराम। इन आंकड़ों से साफ है कि बैंकों का हजारों करोड़ रुपया एमएसएमई क्षेत्र के कर्ज में फंस गया है विराम। अगर ये उद्योग कर्ज की किस्तें लौटा पाने में सक्षम नहीं होंगे तो इसका सीधा असर बैंकों की सेहत पर दिखेगा जो पहले से ही एनपीए के बोझ तले दबे पड़े हैं। विराम। पैरा चेंज। ऐसा भी नहीं है कि सरकार या सरकारी बैंकों को एमएसएमई क्षेत्र की हालत के बारे में पता नहीं है। विराम। भारतीय रिजर्व बैंक ने हालांकि जुलाई की अपनी वित्तीय स्थिरता रपट में कहा था कि बैंकों के एनपीए का आकार बढ़ सकता है कॉमा खासतौर से एमएसएमई और खुदरा क्षेत्र की मद में। विराम। जबकि बैंकों और गैर रिजर्व बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के एमएसएमई मद का संकट सुलझाने के लिए आरबीआई कई पुनर्गठन योजनाएं पहले ही पेश कर चुका है। विराम। आरबीआई ने 2019 से लेकर तीन ऐसी योजनाएं पेश की। विराम। जिसके तहत एमएसएमई क्षेत्र के 25 करोड़ रुपए तक के संकटग्रस्त कर्ज के पुनर्गठन की अनुमति दी गई है। विराम। इसके आधार पर बैंकों ने जनवरी 2019, फरवरी 2020 और अगस्त 2020 की पुनर्गठन योजनाओं के तहत कुल छप्पन हजार आठ सौ छियासठ करोड़ रुपए ऋण का पुनर्गठन किया। विराम। लेकिन यह राहत ऊंट के मुंह में जीरे जैसी थी कॉमा जिसके कारण यह क्षेत्र वित्तीय संकट से बाहर नहीं निकल पाया। विराम। पैरा चेंज। एमएसएमई की बदतर हालत का अंदाजा कृषि क्षेत्र में बढ़ रही श्रमिकों की संख्या से भी लगाया जा सकता है। विराम। श्रमिकों का कारखानों से कृषि क्षेत्र में लगातार पलायन हो रहा है। विराम। सीएमआईईई के आंकड़े कहते हैं कि वित्त वर्ष 2017-18 में कृषि में कार्यरत श्रमिकों की हिस्सेदारी 35.3 फीसद थी, जो 2019-20 में बढ़कर 36.1 फीसद कॉमा 2019-20 में 48 फीसद और 2020-21 में उनचालीस पॉइंट चार फीसद हो गई। विराम। मांग न होने के कारण विनिर्माण क्षेत्र बुरी तरह प्रभावित हुआ है कॉमा जिसके कारण इस क्षेत्र में श्रमिकों की हिस्सेदारी 2020-21 में 9.4 फीसद से घटकर 7.3 फीसद पर आ गई। विराम। विनिर्माण क्षेत्र के 60 फीसद श्रमिक एमएसएमई के असंगठित क्षेत्र में कार्यरत है।
और यहीं से श्रमिकों का कृषि क्षेत्र में पलायन हो रहा है। पैरा चेंज सरकार ने जुलाई कॉमा 2019 में घोषणा की थी कि अगले पाँच सालों में एमएसएमई क्षेत्र का जीडीपी में योगदान बढ़ाकर 50 फीसद किया जाएगा और पाँच करोड़ नई नौकरियां पैदा की जाएंगी। विराम संभवतः इसी क्रम में इस साल जुलाई में खुदरा कारोबार को भी एमएसएमई में शामिल किए जाने की घोषणा की गई है। विराम लेकिन इसके पहले मई कॉमा 2021 में आई लोकल सर्किल्स की एक सर्वे पट में कहा गया कि देश में लगभग उनसठ फीसद छोटे नए कारोबार और एमएसएमई साल के अंत तक अपने कारोबार घटा देंगे कॉमा बंद कर देंगे या बेच देंगे। ज़्यादा चिंताजनक बात तो यह है कि सिर्फ 22 फीसद एमएसएमई के पास ही तीन महीने से ज़्यादा तक संचालन के लिए संसाधन बचे हैं। विराम जबकि लगभग इकतालीस फीसद के पास या तो पूंजी खत्म हो चुकी है या एक महीने से भी कम अवधि की बची है। विराम सर्वे में अठासी फीसद उद्यमों ने अपनी कारोबार बचाने के लिए सरकार से उन वस्तुओं की कीमतें बढ़ाने की मांग की थी। समाप्त।